हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं बनाने जा रही हूँ औषधीय गुणों से भरपूर चूरन, जो आप किचन में रखे पांच चीज़ों से बना सकते हैं और हमारे किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसको मैं त्रिकुट बोलती हूँ क्योंकि ये मेन तीन चीज़ों से मिलके बनता है। इसके लिए अजवाइन, मेथी, मंगरेल जिसे कलौंजी भी कहते हैं, से मिलकर बनता है। यहाँ पे इसे तीन दो एक के रेशियो में लेते हैं। यहाँ पे मैं चम्मच के सहायता से मेजर कर रही हूँ। मैं यहाँ पे दो चम्मच कलौंजी, चार चम्मच अजवाइन और छः चम्मच मेथी दाना ले रही हूँ। यहाँ पे मैं तवा गरम करूँगी और मेथी दाने को भून लूँगी। ध्यान रखिए कि आप इसको लोहे का ही बर्तन में भूनें। आप चाहे तो कढ़ाई ले सकते हैं या फिर तवा में भी भून सकते हैं। यहाँ पे कपड़े के मदद से इसको अच्छे से भून ले रही हूँ। फ्रेंड्स देखिए, अब हमारे मेथी का अब कलर चेंज हो गया है और मेथी चटकने लगा। इसका मतलब है कि मेथी हमारा भून के तैयार है। अब मैं इसी तरीके से अजवाइन को भी भून लूँगी। फ्रेंड्स, अजवाइन बहुत जल्दी जलने लगता है। ध्यान रहे आप इसको अच्छे से चलाते रहें और जल्द ही इसको निकाल लें। अजवाइन हमारा अब भुन चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब मैं इसी में कलौंजी को भी भून लूँगी। मैं ऐसे ही कलौंजी को भी भून लूँगी। कलौंजी को भूनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तवा गरम करिए, एक से दो बार घुमाइए और कलौंजी हमारा भून के तैयार है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आधा चम्मच हींग को भून ले रही हूँ। जब भी आप हींग यूज करिए तो उसको घी में फ्राई करके या ऐसे भून के यूज करिए। फ्रेंड्स, सारे मिक्सचर को एक ग्राइंडर जार में रख लेंगे और साथ ही मैं इसमें एक चम्मच काला नमक डाल रही हूँ और दरदरा पीस लूँगी। फ्रेंड्स फ्रेंड्स इसका हमें पाउडर नहीं बनाना है। अब हमारा त्रिकुट तैयार है। फ्रेंड्स, त्रिकुट का जो उपयोग है, pet me acidity, khatta dakar, ji machalna, कब्ज, अपच, pet dard और पेट से जुड़े रोगों में यह बहुत ही लाभकारी है। फ्रेंड्स, जब भी आपको इस तरीके का कोई तकलीफ़ हो तो आप एक चम्मच गर्म पानी के साथ इसको लीजिए। अगर आपको कब्ज का प्रॉब्लम है तो चार से पाँच दिन लगातार रात को खाना खा, खाने के बाद सोते समय गर्म पानी के साथ लीजिए। फ्रेंड्स, ये नुस्खा आप ज़रूर अप्लाई करिए। अगर आपको ज़्यादा कोई मेजर प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से सलाह लीजिए। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। Thank you.